नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों क्लास थ्री से लेकर सेवन तक के स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल के है। जी हां दोस्तों, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैट्रिक और इंटर की तर्ज पर होगी कक्षा तीन से सातवीं की परीक्षा। जी हां दोस्तों, अगर आपके कोई भाई बहन क्लास थ्री से लेकर सेवन तक के बीच के स्टूडेंट्स हैं तो उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचा दे ताकि वो अच्छे से एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट कर दे। एग्जाम का पैटर्न के बारे में भी इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दी जाएगी। शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। चैनल पर नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। तो दोस्तों देख सकते हैं क्या लिखा गया है, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। झारखंड के सरकारी स्कूलों में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के तर्ज पर तीसरी से सातवीं के छात्र छात्राओं का भी मूल्यांकन होगा। जी हां दोस्तों, टेन और ट्वेल्व का जैसे पैटर्न पे एग्जाम हुआ था उसी पैटर्न पर जो है क्लास थ्री से लेकर सेवन तक के स्टूडेंट्स का भी जो है एग्जाम होने वाला है। एग्जाम कैसा होगा दोस्तों, दो पालियों में इसका परीक्षा का संचालन किया जाएगा। दो पाली में, पहली पाली में जो है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जबकि दूसरी पाली में जो है सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को आपको आंसर्स लिखना होगा। ठीक है, दोनों पालियों में जो है पंद्रह मिनट का गैप दिया जाएगा, यानी एक्स्ट्रा जो है आपको पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा क्वेश्चन को रीड करने के लिए। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा गया आगे कि स्कूलों में, यहाँ पे देख सकते हैं स्कूलों में शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। चार जून को जो है आप लोगों का गर्मी छुट्टी जो है खत्म हो रहा है, उसके बाद वार्षिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। यानी चार जून के बाद जो है आप लोग का ये एग्जाम लिया जाएगा। यानी काफी कम समय बचा हुआ है आप लोगों के पास, तो तैयारी एकदम अच्छे से कीजिए। अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं हर एक क्लास का जो है आप लोगों को वीडियोज अवेलेबल कराने की कोशिश करूंगा। ठीक है, इसमें सफल होने वाले छात्र छात्रा ही अगले क्लास में प्रमोट होंगे। तीसरी से सातवीं की वार्षिक परीक्षा में चालीस चालीस अंकों के जो है ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव सवाल होंगे, यानी चालीस अंक के आपके सब्जेक्टिव और चालीस अंक के जो है आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे। यानी पहले आपका ऑब्जेक्टिव होगा पहली पाली में और दूसरी पाली में आपका सब्जेक्टिव एग्जाम होगा। कुल मिलाकर जो है आपका अस्सी मार्क्स का जो है एग्जाम लिया जाएगा और बीस मार्क्स का जो है आप लोगों ने इंटरनल असेसमेंट अपने स्कूल में दिया है उसको आप लोग को स्कूल से मिलेगा। ठीक है, यानी दोस्तों आप लोग को अच्छे से तैयारी करना ताकि आप लोग अच्छा से स्कोर कर पाए और अगले क्लास में आप लोग प्रमोट हो पाए। ठीक है, तो कोई भी दिक्कत हो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा गया है, इसका जवाब देने के लिए बच्चों को डेढ़ डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। यानी अगर आप सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव बना रहे हैं तो उसके लिए आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। कितना? डेढ़ घंटे का। और सब्जेक्टिव दूसरी पाली में लिया जाएगा, उसके लिए भी आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। और दोनों में एग्जाम में जो है फिफ्टीन मिनट्स का एक्स्ट्रा टाइम भी आपको दिया जाएगा पढ़ने के लिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद आगे क्या लिखा गया है कि बीस अंक आंतरिक मूल्यांकन के लिए निर्धारित किए जाएंगे। ये आपको स्कूल से जो है ये बीस मार्क्स स्कूल से ही मिलने वाले हैं, जितना जो है आप लोगों ने इंटरनल असेसमेंट अपना स्कूल में दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा गया है, परीक्षा की तिथि फिलहाल निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन सात से पंद्रह जून के बीच ही इसका आयोजन लिया कर लिया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि क्लास एट का जो एग्जाम कैसे लिया गया, एक ही दिन में सारा एग्जाम को लिया गया। ठीक है, तो दोस्तों आप लोग को अच्छे से तैयारी करना है कि किस तरह से हम लोग तैयारी करें कि हम लोग का अच्छा स्कोर कर पाए और अगले क्लास में जो हम लोग प्रमोट हो पाए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देख सकते हैं क्या लिखा गया, इसका परिणाम जून के अंतिम सप्ताह में आ जाएगा और जून के लास्ट वीक में जो है आप लोग का रिजल्ट भी आ जाएगा। और बच्चों को बच्चों के प्रमोट करने के बाद आप लोग का नामांकन जुलाई से नया शैक्षणिक सत्र जो है शुरू हो पाएगा और जुलाई के स्टार्टिंग से जो है आप लोग का आप लोग न्यू क्लास में जाएंगे और वहां से आप लोग का न्यू क्लास का जो है पढ़ाई स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा गया देख सकते हैं, इससे पहले भी 31 मार्च को 2019 के बाद तीसरे से सातवीं के जो छात्र छात्रा है उसको बेस लाइन असेसमेंट किया गया है। तो आप लोग बहुत सारा जो है बेस लाइन असेसमेंट के द्वारा आप लोगों का जो है एग्जाम्स लिया गया है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आगे क्या लिखा गया है, इसमें तीसरी चौथी के बच्चों से उत्तर पुस्तिका पर ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का हल कराया गया था। वहीं पांचवी से सातवीं के बच्चों को जो है पुराने ओएमआर सीट पर जो है आप लोग का परीक्षा ली गई थी। भाषा की छूट, ठीक है, आप लोग का जो है क्षेत्रीय भाषा में जो है आप लोग को छूट दिया जाएगा। पहली और दूसरी क्लास के बच्चों की लिखित परीक्षा नहीं, मौखिक परीक्षा होगी, ठीक है। उन लोगों को कोई भी जो है लिखित परीक्षा उन लोग को नहीं देना है, उन लोग का मौखिक परीक्षा ही लिया जाएगा। छात्र छात्राओं को मौखिक परीक्षा में जवाब देने के लिए क्षेत्रीय भाषाओं की छूट दी गई। जो क्लास वन और टू के स्टूडेंट है वो अगर चाहते हैं अपना लोकल लैंग्वेज में बोलने के लिए आंसर्स को, तो वो अपने लोकल लैंग्वेज में आंसर्स को दे सकते हैं, चाहे खोट्टा हो, कुड़माली हो, बंगला हो, उड़िया हो, तो आप लोग इस भाषा में आप लोग आंसर्स को दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगला जो लिखा गया यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा गया कि जो छात्र छात्रा हिंदी के जगह अपनी क्षेत्रीय भाषा में जवाब देना चाहते हैं तो उसे उसी भाषा में सवाल पूछा जा सकेगा। पिछले दो साल तक स्कूल बंद रहने के कारण बच्चे घर में ज्यादातर क्षेत्रीय भाषा ही बोल रहे हैं, ठीक है। आप लोगों को मालूम है बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है स्कूल गए ही नहीं है दो साल से, तो हो सकता है कि उन लोग को वो सब जो लैंग्वेज है वो नहीं आता हो, तो वो अपने मातृभाषा में ही जो है अपने आंसर्स को दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा गया साफ साफ, ऐसे ऐसे में हिंदी में जवाब देने में परेशानी हो सकती है, इसलिए क्षेत्रीय भाषा में जवाब देने की जो है ऐसे स्टूडेंट्स को छूट भी दिया गया है। तो दोस्तों ये था आप लोगों का जो है क्लास थ्री से लेकर सेवन तक के स्टूडेंट्स के लिए अपडेट, और साथ ही में क्लास वन और टू के लिए जो है उन लोग का मौखिक परीक्षा लिया जाएगा, बाकी जो क्लास थ्री से सेवन है उन लोग का दो पाली में एग्जाम लिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों को पूरा पैटर्न समझ में आ चुका होगा। क्लास जो है वन और टू का जो है मौखिक परीक्षा लिया जाएगा, जबकि क्लास थ्री से लेकर सेवन तक के स्टूडेंट्स का जो है सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव एग्जाम लिए जाएंगे। 40-40 अंकों के जो है सवाल पूछे जाएंगे और 20 मार्क्स जो है इंटरनल आप लोग को मिलने वाला है, ठीक है। तो जो भी आप लोग का कुछ भी डाउट हो नीचे कमेंट करके बताइएगा, उस चीज का समाधान इस चैनल में किया जाएगा। जिस सब्जेक्ट में भी दिक्कत हो नीचे जरूर कमेंट करके बताइएगा, आप लोग को हेल्प करने की कोशिश की जाएगी। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आप लोग अभी तक हमारे Telegram Channel में ज्वाइन नहीं किए हैं तो Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि वहां पे सबसे पहले आप लोगों को लेटेस्ट अपडेट कोई भी मिल पाए। इंस्टाग्राम में अभी तक फॉलो नहीं किए तो वहां पे फॉलो कर सकते हैं। ट्विटर अकाउंट का हैंडल दिया गया, आप लोग उसे भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का ये अपडेट। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।